किसान भाइयों को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्ते। देखिए, धान अब लास्ट स्टेज पर है। धान में पूरी तरीके से बालियाँ आ चुकी हैं। अब ये धान हमारी एकदम से पक गई है, मतलब धान में दाना थोड़ा थोड़ा पड़ने लगा है। ये देखो, दबा के देखते हैं, इसमें दूध है, किसी किसी में दाना ठोस हो गया है दोस्तों। तो मोस्टली पूरी तरीके से दाना पड़ चुका है और कुछ ही दिनों में, एक दो दिन के अंतराल ये पीलापन इसमें आ जाएगा। तो हमें पानी बिल्कुल भी दोस्तों बंद कर देना चाहिए, अन्यथा हमारी धान में बुरा प्रभाव पड़ेगा और हमारी फसल जो है तो वो कम पैदावार में गिरावट कर देगी, क्योंकि धान में जो दाना पड़ रहा है वो फिर अच्छे से नहीं पड़ेगा। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान दें, पानी का, है ना। लास्ट स्टेज में पानी कम आपको देना है, आपको पता होना चाहिए। एक चीज़ समस्या ये देखिए, <clears throat> ये धान में ये सफ़ेद बालियाँ, ये देखिए, ये बालियाँ सफ़ेद बालियाँ, ये देखो, ये क्यों हो जाती हैं सफ़ेद। ये देखिए, एक तो नीचे सड़ गई है, मैं दिखा रहा हूँ। ये इनमें दाना कुछ नहीं है, ये दाना नहीं है बिल्कुल भी, खाली है। ये देखो, ये दब रहा है, खाली है, ये देखो दब रहा है। ये रोग बहुत बुरा रोग है दोस्तों, धान की फसल में पैदावार में बहुत बड़ी गिरावट कर देता है ये। इसका नियंत्रण ज़रूर करना चाहिए। इसमें सुंडी लग जाती है अंदर, ये देखो पूरी खाली पड़ी है दाना, ये बहुत बड़ा नुकसान है ये। तो इसको बचाने के लिए आपको कीटनाशक का जल्द से जल्द उपयोग करना चाहिए। गर्भावस्था में ही इसका कीटनाशक का उपयोग कर देना चाहिए। हमने थोड़ा सा बाद में किया है स्प्रे, इसलिए अब जो अब सोचेंगे आप, ये जो सफ़ेद हो गया है, इसमें कीटनाशक का उपयोग करें तो सही हो जाएगी, ये नामुमकिन है, ऐसा नहीं हो सकता, असंभव है। और दवाइयाँ बिल्कुल भी ना ऐसे में डालें, किसान को बर्बाद करती है ये जो कंपनियाँ होती हैं, दुकानदार होते हैं कि जिसका बाली मतलब सूख गई है वो सही हो जाएंगी। ऐसा नहीं है दोस्तों, बिल्कुल भी ऐसे बहकावे में ना आए। इसका बस यही उपाय है कि इस गर्भावस्था में ही कीटनाशक का उपयोग कर देना चाहिए, तो सुंडियों का प्रकोप जो होता है वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, ये इस तरह यहाँ पपहा ने खा लिया, ये देखो, ये ये हालत है। ये विशेष ध्यान देना है आपको, है ना, दवाइयों का, कीटनाशक का बिल्कुल भी आपको उपयोग करना है, ठीक है, अन्यथा धान की फसल में बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए हमारा आपसे निवेदन यही है कि कीटनाशक, फंगिसाइड, इन दोनों का स्प्रे गर्भावस्था में ही कर देना चाहिए। जिन भाइयों ने नहीं किया है तो अभी भी कर सकते हैं, कर देंगे, नियंत्रण हो जाएगा। जो सोच रहे हैं कि हमारे धान में नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर किसी के धान में इस साल बारिश नहीं हुई है तो विभिन्न प्रकार के कीटनाशक तैयार हो चुके हैं दोस्तों इस गर्मी में, ठीक है ना। तो आप ऐसे चक्कर में ना रहें, आप ज़रूर कीटनाशक का प्रयोग करें, है ना। इसमें से फ़ायदा आपको होगा हंड्रेड परसेंट। अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, दूसरों तक शेयर करें। एक चीज़ और बता दें दोस्तों, लास्ट पानी इसमें देना चाहिए जब ये धान हमारी दाना पड़ गया हो और बालियाँ लटक गई हों, हल्का सा पीलापन आ गया हो बालियों में, तो हमें बंद कर देना चाहिए पानी, अन्यथा बुरा प्रभाव पड़ेगा, धान में बिल्कुल भी पैदावार नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो जय हिंद, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।